नमस्कार साथियों निश्कुमार सुकल एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप लोगों का एग्रित इंकर्च के लेड़निंग प्लेटफॉर्ण पर दोस्तों का एक ग्रिशिव अनस्पत विज्ञान एग्रिकाइचरल बोटनी उसका एक और सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट कराया हूं आज का मारा टॉपिक अब डिसकुशन रहेगा उतक एवं उतक तंत्र यानि टीशू एंड टिशू सिस्टम ठीक है इसके बारे में कंप्ली डिसकुशन करेंगे देखिए चैप्टर जो है काफी इंपोर्टेंट टॉपिक हो जाता है एक्जाम के दृष्टी से और यह बहुत अच्छा टॉपिक अब पढ़ेंगे तो काफी इंडरेस्टिंग टॉपिक अपको लगेगा देखिए पहले मैं यह अब इसमें से बात करेंगे कैसे कैसे कोश्चन आपको एक्जाम में आ सकते हैं ठीक है यहाँ पर दीखें विभिन परकार के उतक पढ़ना तने की लंबाई में ब्रिधी का कारण है तो देखिए इसमें से आपका राइट आप्सन का हो जाएगा सिर्स भी जे उतक ध्यान में रखेंगे फिर वह उतक जो पढ़ों को यांत्रिक सक्ति प्रतान करता है देखिए काफी इंपर्टेंट चीज है यह द्रिढ़ों तक हो इसमें भोजब पतार्थों का स्थान्तरण होता है तो यह हो जाएगा अपका फ्लोएम होते हैं और ज्यों ज्समें संभान पूल पाई जाता है संभान जिसकों वैसल्स बोलते हैं वेसिकल वह है इसमें रैट ऑप्सन नबर शाथ जब जायलम तो यह ही त्रिचा परिसित ह होते हैं तो संभान बंडल को क्या कहते हैं तो एक कॉंज्वाइंट हो जाएगा और भी ध्यान में रखना है ठीक है फिर देखिए यहां पर जाइलम ता फ्लॉयम के मद एधा की उपस्थिति के कारण संभान बंडल कहला आते हैं राइट अप्शन वर्धी हो जाएगा आप स पे एधा का कारें लिखे तो जो एधा होता है सा कोषघ करते हैं जो जड़ के संभान बंडल होते हैं और यह ध्यान में रिखेंगे तने एवं जड़ की मोटाई में बृद्धी होती है तो यह पार्श्वी विवजी उतक यानि एधा द्वारा संभान उतक के नाम लिके तो जाइलम है फ्लोयम है यही संभान करते हैं आपको पता है जाइलम जल करते हैं तीक है आपको पता भी है रोम है मूल रोम करते है मूल है तो वह जल का उचर्शन करते हैं ठीक है फिर यहां पर आप लोग दीखे क्या हुआ है दस्मा कोश्चन है जड़ से पतियों तक जल जायलम का जो एक इस उतक द्वारा होता है तो वह जाईलम हमके बतागा है कि जल जो है जाल से पती को तक जय irulme कर जाते हैं उबयफलोईमी संभान Manda कर दो जांळों के दोनों फ्लोएम को रिस्थित होता है ठीक है यह वर्ष्थी यह उपन होते हैं पिर आपका यहां पर देखिए एक जाहिलम और आपका जो एंडार्क जाइलम है उसमें क्या अंतर है तो ये भी आप पढ़ सकते हैं देखिए यहां पर है जडो में इस्थित अरिय यानि रेडियल संभहन पूल में अधिदारू जिसको बोलते हैं प्रोटो जाइलम परिधी की और तथा अनुदारू यानि आपका मेटा जो जाइलम है वो केंद की और तथा अनुदारू परिद की और इसे होते हैं इसे अंततह क्या काते हैं तो विदारू यानि इंड्रच काते हैं ठीक है एधा पर टिपड़ी लिखे तो ये एधा के बारे में आप लोग देख सकते हैं कि इसको केंबियम बोलते हैं एधा को तो यह आपका पतली भित काई में ब्रदी होती है फिर देखिए फ्लोयम उतक की कोशिकाओं को ना मांकित कीजिए तो यहां पर देख लिए यहां पर सीव प्लेट है यह सीव ट्यूब यहां पर देख सकते हैं यहां पर आपका पैरेन काईमा यह देख रहा है फिर यहां पर आपका जो है करपेनिय यहां पर बोलते हैं ठीक है यह लंबी सकरी होती है अंतिम सीरे नुकीले होते हैं यह नुकीले सीरे द्वारा लंबाई में जो है एक दूसरे से जूड़ी होती है ध्यान में रखेंगे यह जल संबहन के अतिरिक्त पोधे के द्रिणता प्रदान करती है ठीक है फिर दीके दा में सहायक होते हैं फिर देखें आपर आपको टिपड़ी लिखना है मृदूतक मेरिस्टेम रंद्र की सनरचना इवं क्रियाविदी और आपका लजात गुहिका पहले आपर मृदूतक जिसको पैरेन काईमा बोलते हैं इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं देखें इसके कारे भी लिखा हुआ है ठीक है यहां पर देख लिजे कहा हुआ है यहां उतक पौधों के कोमल भागों में पाया जाता है यहां पर इसके कार भी आप पढ़ सकते हैं पैरेन काईमा बी देखिए आप इसको जल्दी से पढ़ेंगे क्योंकि यह काफी इंपर्टेंट चैप्टर है और चुकि वीडियो बड़ी ही नहों जाए इसलिए हम जल्दी से कम्प्लीट कराते हैं को सकाओ के मद वायु को ही काई जिसको एयर केविटीज बोलते हैं तो यह देखिए बन जाती है और मृदू तक को सकाई वायु तक यह नि एरन काईवा बनाती है यह प्लवन इम अगर्य शिर्सस्त भी फजो ठीक है इसको बोलते हैं एपिकल मेरे स्टेम पेड़नी अर दूसरा arch जाती है यहां पर देखे एक रंद्र की रचना भी देख सकते हैं तो आप अंतर भी दख सकते हैं यह जो अंतर यहां पर लिखे हो है देखे होा है पर देखें लिए चोड़ चोड़ के पढ़ा रहा हूं कि आपको सारा पढ़ना है पीडियोफ में आपको देदूं का टेलीग्राम पर पूरा पढ़ लेंगे चुकि चैप्टर बड़ा है काफी ज्यादा इंपर्टेंट है इसलिए आपको स्कीप नहीं कर रहा है जाहिलम फ ले पढ़ते हैं तो बहुत जल्दी आदा हो जाता है अपर खुला संभहन बंडल तो यह बिज पत्र में पाए जाते हैं और यह बंड़ ऑता कर के एधा में अंतर लिखिए तो इसे संभहन यह क्या है जाइलम तता फकैว यह मॉमhu के मद्य स्थित होते हैं और ततियाक ब्र तीन कोश्चन आते हैं, 14, 15 और 16 नमबर का, और एक कोश्चन 6 नमबर, यानि तीन कोश्चन आपको 18 नमबर, पासिंग मारक आपका 17, यह तो तीनो कोश्चन सबसे ज्यादा important है, यहाँ पर विन प्रकार के संभान बंडलों का लेक कीजिए, इनकी सनुशना में अंतर को नामा संभान बंडलों में अंतर, यह तो जार बारा में आई, यहाँ पर आप कंज्वाइंट वैक्यूलर, जो है वैस्क्यूलर है, और यहाँ पर कोश्चन आपको पढ़ना है, यहाँ पर कंप्लीट जो है दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर यह बाई लिट्र कि इंपर्टेंट नहीं है, बहुत ज्यादा इंपर्टेंट आपकी एक्जाम के जरूर कोश्चन आप बांते हैं, ठीक है, अब पीडिएफ मैं आप दे दूगा, टेलिग्राम पे उससे आप पढ़ लेंगे, चुकि यह मैंने बुक से फोटो ली है, तो पीडिएफ मैं आ आप डाउन्लोड करके, पूरा का पूरा पढ़ लीजिए, और नोट्स बनाके एकदम पी जाएए, ठीक है, घोल कर उसको, ताकि यहां से कोश्चन आए, तो बिल्कुल आपका गलत ना हो, ठीक है, वर्टसप ग्रूप का लिंक है डिस्क्रिशन में, उसको भी जॉइन करे वहाँ पे अपनी कोरीज आप हमसे पूछ के सॉल्व करा सकते हैं, अब देखिए कोई कोश्चन बैगर आप लेक्चर में, लेक्चर के से अगर रिलेटर कोई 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 कोश्चन है, कोई भी कोश्चन है, कमेंट में आप लिख दीजिए, हम उसका आंसर कर देंगे, यह आ पर आपको इन इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते रहना है, वीडियो को जादर से जादर सेयर करना है, क्योंकि ग्यान बाटने से बढ़ता है, थैंक्स वर ओचिंग, टेक कियर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में,